हेलो गाइस, मैं राहुल आज आपके लेकर आया हूँ तीन इडियम्स जिनकी शुरुआत होती है हिट वर्ड से। क्या आपको इन मुहावरों का हिंदी में मतलब पता है? अगर पता भी है तो क्या आप इन मुहावरों को अपने डेली लाइफ कॉन्वर्जेशन में इस्तेमाल करना जानते हैं? तो चलिए आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि इन तीन इडियम्स का हम अपनी डेली लाइफ कॉन्वर्जेशन में कैसे इस्तेमाल करें जिससे हमारी कॉन्वर्जेशन और ज़्यादा इफेक्टिव हो जाए। तो बढ़ते हैं वीडियो में, let's get into the video. हमारा फर्स्ट इडियम है hit the books. Hit the books का मतलब होता है मन लगाकर पढ़ना। मतलब हम लोग क्या कर रहे हैं, उसमें बहुत ज़्यादा मन लगा के पढ़ाई कर रहे हैं। तो देखिए इसका एक सेंटेंस देख लेते हैं कैसे यूज़ करेंगे। I will have to hit the books to prepare for the final exams. मतलब मुझे फाइनल एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए मन लगाकर पढ़ना पड़ेगा। हमारा नेक्स्ट इडियम है hit the sack. Hit the sack का मतलब होता है सोना या सोने को जाना। तो जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं कि एक छोटा सा बेबी सो रहा है। तो चलिए जानते हैं इसे हम कैसे यूज़ करेंगे सेंटेंस में। I am exhausted, I am going to hit the sack. Exhausted का मतलब होता है थका होना। तो सेंटेंस का मतलब निकल रहा है कि मैं थका हुआ हूँ तो मैं क्या कर रहा हूँ, सोने जा रहा हूँ। हमारा नेक्स्ट इडियम है hit the town. Hit the town का मतलब होता है घूम के मस्ती करना और ऐसी जगह पर घूमने जाना जहाँ पे रेस्टोरेंट हो, पब्स हो, बार हो। तो देखिए कैसे हम इसको सेंटेंस में यूज़ करेंगे। We are planning to hit the town tomorrow. हम क्या प्लान कर रहे हैं, हम लोग प्लानिंग कर रहे हैं कल टाउन में घूम के मस्ती करने को। तो आप ऐसे इन इडियम्स को अपने सेंटेंस में यूज़ कर सकते हैं। ऐसे ही वीडियो देखने व इन वीडियो से कुछ सीखने के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye, see you next time.